एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर 16 हम लोग करने जा रहे हैं। सिद्ध कीजिए कि वक्र y equal to seven x cube plus eleven के उन बिंदुओं पर स्पर्श रेखाएं समांतर हैं जहां x बराबर दो तथा x बराबर माइनस दो है। यानी जो वक्र हमारा दिया है y equal to seven x cube plus eleven, एक बिंदु आपको दिया है x इक्वल टू टू और एक बिंदु दिया है x equal to minus two. ये कह रहे हैं कि x इक्वल टू टू पे जो स्पर्श रेखा है और x बराबर माइनस टू पे जो स्पर्श रेखा है दोनों एक दूसरे के समांतर हैं। यानी x बराबर दो पे हम लोग स्पर्श रेखा की प्रवणता निकालेंगे और x बराबर माइनस दो पे स्पर्श रेखा की प्रवणता निकालें। अगर दोनों की प्रवणता समान है तो दोनों समांतर होंगी। तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले d y by d x निकालें तो ये हमारा हो जाएगा सेवन इंटू एक्स क्यूब का डिफ्रेंशिएशन थ्री एक्स स्क्वायर। तो d y by d x अब हम लोग x बराबर टू पे निकालें तो ये हमारा क्या है twenty one into x square और x की वैल्यू टू रखें तो फोर और ये हो गया एट्टी फोर। फिर d y by d x यानी स्पर्श रेखा की प्रवणता x बराबर माइनस दो पे हम लोग निकालें तो ये क्या होगा seven into three into x square और x की वैल्यू क्या है माइनस टू, तो ये हो गया, ये फिर आ गया एट्टी फोर। तो हम लोग क्या कहेंगे कि जो स्पर्श रेखा की प्रवणता है x बराबर दो पे, वही प्रवणता हमारी क्या है x बराबर माइनस दो पे। तो दो रेखाओं की अगर प्रवणता बराबर होती है तो दोनों रेखाएं समांतर हो, होती हैं। अतः x बराबर दो तथा x बराबर माइनस दो पर स्पर्श रेखाओं की प्रवणताएं बराबर हैं। स्पर्श रेखाओं की प्रवणता बराबर है, अतः x बराबर दो तथा x बराबर माइनस दो पर स्पर्श रेखाएं समांतर हैं। क्वेश्चन नंबर यह हो गया आपका सिक्सटीन नंबर। सेवनटीन क्या कह रहा है कि वक्र y equal to x cube पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखा की प्रवणता बिंदु के y निर्देशांक के बराबर है। यानी जो प्रवणता हमारा है वो y निर्देशांक के बराबर है। जो वक्र हमारा है y equal to x cube, उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए यानी x y कोऑर्डिनेट निकालना है जिन पर स्पर्श रेखा की प्रवणता बिंदु के y निर्देशांक के बराबर। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता हमारी क्या होती है d y by d x, तो d y by d x यहाँ से हमारा हो गया थ्री एक्स स्क्वायर और y निर्देशांक क्या होगा y equal to x cube होगा। तो हम लोग कहेंगे कि स्पर्श रेखा की प्रवणता की प्रवणता बराबर क्या है, y निर्देशांक। तो ये कंडीशन हमको दिया हुआ है, स्पर्श रेखा की प्रवणता y निर्देशांक के बराबर है। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता क्या है, थ्री एक्स स्क्वायर, और y निर्देशांक हमारा क्या है, y equal to x cube, यानी x cube minus three x square equal to zero. यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन करेंगे तो x minus three equal to zero, यहाँ से हमारा आ गया x equal to zero and x equal to three. तो x equal to zero y बराबर एक्स क्यूब में रखने पर तो y हमारा पता चल जाएगा कि जब x जीरो होगा तो y क्या होगा, तो y बराबर जीरो क्यूब, यानी y बराबर भी जीरो आ गया। तो एक पॉइंट हो गया हमारा जीरो कामा जीरो। Y बराबर एक्स क्यूब में x बराबर थ्री रखने पर, x बराबर तीन हम लोग रख लेंगे तो y की वैल्यू पता चलेगी, तो y बराबर three cube y equal to twenty seven, यानी बिंदु हमारा क्या हो गया, x हो गया थ्री, y हो गया ट्वेंटी सेवन। तो दो बिंदु हमको मिल गए कि स्पर्श रेखा की प्रवणता जीरो कामा जीरो और थ्री कामा ट्वेंटी सेवन पर y निर्देशांक के बराबर है। अब क्वेश्चन अगला करते हैं हम लोग एट्टीन नंबर। एट्टीन नंबर है वक्र y equal to four x cube minus two x के पावर फाइव पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखाएं मूल बिंदु से होकर जाती हैं। स्पर्श रेखाएं जो है वो मूल बिंदु से होकर जाती हैं। तो यहाँ पे हमारा दिया हुआ है कि स्पर्श रेखाएं जो है कौन से बिंदुओं पर जो स्पर्श रेखाएं हैं वो मूल बिंदु से होकर जाती हैं, यानी स्पर्श रेखा का समीकरण हम लोग लिखेंगे और उसको मूल बिंदु से यानी जीरो कामा जीरो से पास कराएंगे। तो y इक्वल टू हमारा है four x cube minus two x के पावर फाइव। तो d y by d x यानी स्पर्श रेखा का हम लोग प्रवणता निकालें तो ये हो जाएगा बारह x square minus ten x के पावर फोर। अब स्पर्श रेखा का समीकरण हम लोग लिख सकते हैं। स्पर्श रेखा का समीकरण, रेखा का समीकरण y माइनस वाई वन, यानी ये हमारा जीरो कामा जीरो से ये पास हो रहा होगा, तो यानी स्लोप इसका हो गया, ये जो स्पर्श रेखा होगी इसकी प्रवणता तो होगी ये, और जीरो कामा जीरो से पास भी हो रहा है क्योंकि दिया है कि मूल बिंदु से होकर जाती है। तो स्पर्श रेखा का समीकरण ये हमारा हो जाएगा y minus y one equal to m, यानी twelve x square minus ten x के पावर फोर, ये तो हमारा प्रवणता हो गया, x माइनस एक्स वन यानी जीरो। तो ये हमारा हो गया y इक्वल टू एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे twelve x cube minus ten x के पावर फाइव।
यानी स्पर्श रेखा का समीकरण ये हमको मिल गया। अच्छा, अब y क्या है, twelve x cube minus ten x के पावर फाइव, और ये स्पर्श रेखा का समीकरण है। तो स्पर्श रेखा और वक्र जो है किसी एक कॉमन पॉइंट पे मिल रहे होंगे, तो स्पर्श रेखा का समीकरण और y ये दोनों हम लोग इक्वेट कर सकते हैं। तो y इक्वल टू ये क्या कह रहा है, वक्र की four x cube minus two x के पावर फाइव, ये समीकरण एक ले लेते हैं, समीकरण दो, तो समीकरण एक बराबर समीकरण दो जब कर लेंगे तो ये हमारा जो है बिंदु जिस बिंदु पे हो रहा है वो बिंदु हमको पता चल जाएगा। तो यानी twelve x cube minus ten x के power five equal to four x cube minus two x के पावर फाइव, ये फोर एक्स क्यूब इधर आया तो ये हमारा हो गया एट एक्स क्यूब और ये माइनस एट एक्स के power five equal to zero, तो एक्स क्यूब माइनस एक्स के power five equal to zero, यानी यहाँ से एक्स क्यूब कॉमन करें तो x square minus one equal to zero, तो x cube equal to zero करेंगे तो एक्स इक्वल टू जीरो और x square minus one equal to zero, तो x equal to plus minus one, तो एक्स की वैल्यू एक हो गई वन और एक्स की वैल्यू हो गई एक माइनस वन। अब इनके सापेक्ष y की वैल्यू भी हम लोग निकालें तो y बराबर four x cube minus two x के पावर फाइव में x बराबर जीरो रखने पर, x बराबर जीरो रखेंगे तो y बराबर four into zero minus two into zero, यानी y बराबर आ गया जीरो, तो एक बिंदु हमारा हो गया जीरो कामा जीरो। अब x बराबर वन हम लोग रख रखते हैं तो y बराबर हो जाएगा फोर इंटू वन का cube minus two into one के पावर फाइव, तो y equal to four minus two यानी टू, तो ये हमारा बिंदु मिल गया वन कामा टू। X बराबर माइनस वन हम लोग रखते हैं तो y बराबर हो गया फोर इंटू माइनस वन का cube minus two into minus one के पावर फाइव, तो y equal to minus four और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा plus two equal to minus two, तो ये हो गया minus one comma minus two. तो तीन बिंदु हमको आगे zero comma zero, one comma two और minus one comma minus two, इन बिंदुओं पे क्या है जो स्पर्श रेखाएं मूल बिंदु से होकर जाती हैं। तो इसको एक बार फिर से हम लोग समझ लेते हैं। वक्र दिया था, उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखाएं मूल बिंदु से होकर जाती हैं। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता d y by d x हो गया और ये स्पर्श रेखा मूल बिंदु यानी जीरो कामा जीरो से होकर जाती है। तो स्पर्श रेखा का समीकरण हम लोग लिख लेंगे y minus y one equal to m x minus x one, m हमारा ये हो गया स्लोप और zero comma zero x one y one हो गया, तो y इक्वल टू दिस। अब हमको वो बिंदु निकालना है कि जिस बिंदु पे स्पर्श रेखा और वक्र कट कर रहे हैं, तो y इक्वल टू ये हमारा स्पर्श रेखा से मिल रहा है, y इक्वल टू दिस हमारा वक्र से, दोनों y की वैल्यू इक्वेट कर दिए तो x की वैल्यू मिल गई zero one minus one. x की वैल्यू जीरो रखेंगे तो y मिल गया उसके सापेक्ष, वन रखा तो उसके सापेक्ष y मिल गया और माइनस वन रखा उसके सापेक्ष मिल गया हमको।
अगला क्वेश्चन हमारा है उन्नीस नंबर। वक्र दिया हुआ है कि उन बिंदुओं पर स्पर्श रेखाओं के समीकरण ज्ञात कीजिए जहां वह x अक्ष के समांतर है। तो x अक्ष के समांतर होने का मतलब प्रवणता क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए, क्योंकि x अक्ष के समांतर जो रेखा होती है वो x अक्ष के साथ जीरो डिग्री बनाती है, तो जो प्रवणता होता है वो हमारा tan थीटा होता है, तो tan जीरो और tan जीरो की वैल्यू जीरो, यानी x अक्ष के समांतर जो होगा कोई भी रेखा, x अक्ष के समांतर रेखा की प्रवणता जीरो होती है, जीरो। अब हम लोग यहाँ से करते हैं, उन बिंदुओं पर स्पर्श रेखाओं के समीकरण ज्ञात कीजिए जहां पर वह x अक्ष के समांतर है, यानी वक्र हमारा दिया है x square plus y square minus two x minus three equal to zero. Differentiate करेंगे तो two x plus two y और फिर y का differentiation d y by d x minus two into one equal to zero. तो ये हमारा हो गया two x minus two plus two y d y by d x equal to zero. तो d y by d x into two y equal to उसको उधर ले जाएंगे तो minus two x minus two, तो d y by d x हमारा हो गया एक्स माइनस वन और माइनस टू कामन कर ले, टू कामन करेंगे minus two, sorry two common करेंगे तो ये हमारा टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो minus x minus one upon y, ये हमारा क्या हो गया d y by d x हो गया। यानी अगर इसको और लिखे माइनस से मल्टीप्लाई करके तो one minus x upon y, ये d y by d x हो गया। यही प्रवणता है और प्रवणता क्या कह रहा है कि वो जीरो के बराबर है, तो one minus x upon y equal to zero, यहाँ से one minus x equal to zero यानी एक्स इक्वल टू आ गया हमारा वन। तो x की वैल्यू वन आ गई। अब y की वैल्यू हम लोग निकाल लेते हैं, x बराबर वन, हम लोग x square plus y square minus two x minus three बराबर जीरो में रखने पर, तो x इक्वल टू वन रखेंगे, one square plus y square minus two into one minus three equal to zero, ये वाई स्क्वायर ये पाँच हो गया, पाँच से एक गया चार, तो y square equal to four, तो y इक्वल टू हो गया आपका एक प्लस टू और एक y इक्वल टू हो गया माइनस टू। तो x इक्वल टू वन से हमको क्या पता चला, y की वैल्यू दो, यानी हमारा जो बिंदु मिला वन कामा टू और अगला मिला वन कामा माइनस टू, और प्रवणता हमारा क्या है, जीरो है। तो अब स्पर्श रेखा का समीकरण आराम से हम लोग निकाल लेंगे। स्पर्श रेखा का समीकरण हो जाएगा y minus y one equal to m x minus x one. बिंदु हमारा क्या मिला वन कामा टू और वन कामा माइनस टू।
और प्रवणता दोनों की जो है जीरो है। तो वन कामा बिंदु वन कामा टू पे स्पर्श रेखा का समीकरण, बिंदु वन कामा टू पर स्पर्श रेखा का समीकरण y माइनस वाई वन यानी y minus two equal to m x minus x one, तो y minus two equal to zero हो गया। फिर वन कामा माइनस टू पे बिंदु वन कामा माइनस टू पर स्पर्श रेखा का समीकरण y माइनस वाई वन ये हमारा क्या है minus two equal to m यानी zero x minus x one, तो ये y plus two equal to zero. तो दोनों हमको पता चल गया, एक आ गया आपका y minus two equal to zero और एक हो गया y plus two equal to zero. अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हम लोग करते हैं। ट्वेंटी क्या कह रहा है, वक्र a y square equal to x cube के बिंदु a m square comma a m cube पर अभिलंब का समीकरण ज्ञात कीजिए। वक्र है a y square equal to x cube, a हमारा कांस्टेंट है तो वाई स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा one upon a x cube. Differentiation कर दें तो टू वाई एक्स के सापेक्ष d y by d x equal to one upon a into three x square. तो यहाँ से d y by d x हमारा हो जाएगा one upon a into three x square upon two y इधर आ जाएगा टू वाई, यानी d y by d x यानी जो स्लोप हो गया d y by d x equal to three x square upon two a y. अब हमारा जो किस बिंदु पे चाहिए a m square comma a m cube पे, तो स्लोप हमारा जो होगा d y by d x ये a m square comma a m cube पे चाहिए। तो x की जगह पे जो हमारा d y by d x है इसमें ए एम स्क्वायर रख देंगे तो three into a m square का होल स्क्वायर, क्योंकि x square upon two a और वाई की जगह पे ए एम क्यूब, तो ये हो गया थ्री ए स्क्वायर एम के power four upon two a square m cube. तो ए स्क्वायर ए स्क्वायर ख़त्म हो गया, three by two m cube से एम क्यूब ख़त्म, एम हो गया। तो ये प्रवणता हमारा जो स्पर्श रेखा की प्रवणता आ गई वो थ्री बाई टू एम।
स्पर्श रेखा की जो प्रवणता हमारी आ गई ये थ्री बाई टू एम। तो अभिलंब की प्रवणता हो जाती है माइनस वन अपान दिस, क्योंकि हमको पता है अभिलंब की प्रवणता अगर मान लें हम लोग m है तो गुणे three by two m equal to minus one. ये क्यों है? क्योंकि अभिलंब और स्पर्श रेखा एक दूसरे के लंबवत होते हैं। तो अभिलंब की प्रवणता, अभिलंब की प्रवणता गुणे स्पर्श रेखा की प्रवणता बराबर माइनस वन। यानी तो अभिलंब की प्रवणता हम लोग m मान लिए हैं तो m into three by two, तो m इक्वल टू आ गया आपका minus two by three m. अब अभिलंब का समीकरण आराम से लिख देंगे हम a m square comma a m cube पर। तो अभिलंब का समीकरण y minus y one equal to m minus two by three m x minus x one. अब इसको थोड़ा सा कैलकुलेट कर लें, थ्री एम से मल्टीप्लाई कर दें तो ये हो जाएगा three m y minus three a m के power four plus two x minus two a m square equal to zero. अब इसको और सही से लिख दें तो two x plus three m y minus three a m के power four minus two a m square equal to zero. Two x plus three m y minus three a, इसको और थोड़ा सा सॉल्व करें तो ये two x plus three m y, और यहाँ से हम लोग ए एम क्यूब अगर कॉमन कर लें, a m square, a m cube नहीं कॉमन होगा, minus a m square common करेंगे तो माइनस ए एम स्क्वायर तो ये प्लस टू हो जाएगा, प्लस टू और यहाँ बचेगा प्लस थ्री एम स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे एम के पावर फोर है, इक्वल टू जीरो। ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन हम लोग देखते हैं, वक्र y equal to x cube plus two x plus six के उन अभिलंबों के समीकरण ज्ञात कीजिए जो रेखा x plus fourteen y plus four equal to zero के समांतर हैं।
तो इसको हम लोग करते हैं। वक्र हमारा दिया है y equal to x cube plus two x plus six. अब उन अभिलंबों के समीकरण ज्ञात कीजिए जो रेखा x plus fourteen y plus four equal to zero के समांतर है, यानी अभिलंब का स्लोप यहाँ पे प्रवणता हमारा दिया है, क्योंकि समांतर रेखाओं की प्रवणता हमारा बराबर होता है, तो अभिलंब की प्रवणता, अभिलंब की प्रवणता जो होगी की प्रवणता रेखा x plus fourteen y plus four equal to zero की प्रवणता के बराबर होगी, क्योंकि समांतर रेखाओं की प्रवणताएं बराबर होती हैं, तो अभिलंब हमारा इसके समांतर है, तो अभिलंब की जो प्रवणता होगी इसी रेखा की प्रवणता के बराबर होगी, की प्रवणता के बराबर होगी। यानी हम लोग x plus fourteen y plus four equal to zero को की प्रवणता पहले निकालें, तो इसको y equal to m x plus c के रूप में लिखते हैं, तो this equals to minus x minus four, तो चौदह से डिवाइड करेंगे तो minus one by fourteen into x minus four by fourteen. अब इसकी तुलना y equal to m x plus c से कर दें, y equal to m x plus c से करने पर तो m हमारा यहाँ हो गया माइनस वन बाई फोर्टीन, यानी जो अभिलंब की प्रवणता है वो होनी चाहिए माइनस वन बाई फोर्टीन। अब अभिलंब की प्रवणता हम लोग निकालना जानते हैं, स्पर्श रेखा की प्रवणता निकालने और तो स्पर्श रेखा की अभिलंब की प्रवणता होती है माइनस वन अपान स्पर्श रेखा की प्रवणता, तो y equal to x cube plus two x plus six, तो d y by d x equal to हो गया three x square plus two. ये हमारा क्या है, स्पर्श रेखा की प्रवणता। तो अभिलंब की प्रवणता हमारी हो जाएगी, अभिलंब की प्रवणता minus one upon three x square plus two, क्योंकि अभिलंब की प्रवणता गुणे स्पर्श रेखा की प्रवणता माइनस वन होती है। अब ये हमारा जो minus one upon three x square plus two, ये हमारा बराबर हो गया माइनस वन बाई फोर्टीन के, दोनों बराबर होंगे क्योंकि दोनों अभिलंब की प्रवणता बता रहे हैं। तो three x square plus two equal to हो गया fourteen, three x square equal to twelve, x square equal to four, यानी x की वैल्यू आ गई प्लस टू और x की वैल्यू आ गई माइनस टू। x की दो वैल्यू हमको मिल गई। अब इसके सापेक्ष y की वैल्यू हम लोग निकाल लेते हैं वक्र में रख के, तो वक्र हमारा है y equal to X cube plus two x plus six में x बराबर टू तथा x बराबर माइनस टू रखने पर, तो इससे हमको y की वैल्यू पता चल जाएगी। टू रखेंगे तो y equal to two cube plus two into two plus six, तो y इक्वल टू हो गया eight plus four plus six, तो y बराबर आ गया आठ चार बारह छः अट्ठारह। X बराबर माइनस टू रखें तो y equal to minus two का whole cube plus two into minus two plus six, तो y equal to minus eight minus four plus six, तो y इक्वल टू माइनस बारह प्लस छः, तो y आ गया माइनस छः। यानी बिंदु हमारा पता चल गया, एक हो गया टू कामा एट्टीन और एक हमारा हो गया minus two comma minus six. इसी पे हमको अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना है। अभिलंब की प्रवणता हमको पता है माइनस वन बाई फोर्टीन। अभिलंब की प्रवणता ये हमको पता है माइनस वन बाई फोर्टीन, ये हम लोग निकाल चुके हैं। ये अब दोनों बिंदुओं पे अभिलंब का समीकरण सिंपली हम लोग लिख लेंगे। तो दो कामा अट्ठारह पर अभिलंब जिसकी प्रवणता माइनस वन बाई फोर्टीन है का समीकरण y माइनस वाई वन यानी y minus eighteen equal to m यानी minus one by fourteen x minus x one, तो फोर्टीन वाई माइनस चौदह गुणे अट्ठारह प्लस एक्स माइनस दो बराबर जीरो। यहाँ से हमारा हो गया एक्स प्लस फोर्टीन वाई और चौदह गुणे अट्ठारह, अठारह चौके बहत्तर के दो हासिल सात और अट्ठारह सात पच्चीस, ये हो गया माइनस दो सौ बावन, तो ये माइनस दो सौ चौवन इक्वल टू जीरो। तो x plus fourteen y, x plus fourteen y minus दो सौ चौवन इक्वल टू जीरो, ये हमारा एक हो गया। अब minus two comma minus six पर अभिलंब का समीकरण, पर अभिलंब जिसकी प्रवणता माइनस वन बाई फोर्टीन है का समीकरण y माइनस वाई वन यानी minus six equal to m यानी minus one by fourteen x minus x one. This imply fourteen से मल्टीप्लाई करेंगे तो fourteen y plus six equals to, ये प्लस कर देते हैं हम लोग, plus x plus two equal to zero, तो fourteen y plus eighty four plus x plus two equal to zero यानी x plus fourteen y plus eighty six equal to zero. तो ये हमारा दो अभिलंब का समीकरण हो गया जो हमको चाहिए था, x plus fourteen y plus eighty six equal to zero.